अध्यप्रदेश में पिछले 15 साल से शिवनासिंग चोहांजी की सरकार है और लोग उनकी सरकार में इतना ज्यादा प्रिष्टाचार रहे हैं लोग परशान हो चुके हैं इतनी महगाई है इतना प्रिष्टाचार है दिल्डी और पंजाब में लोगों को आप इतनी सारी विधाई मिल रही हैं अच्छे स्कूल अच्छे अस्पितार, फ्री बिजली, 24 मिल्डे बिजली, मध्यपरदेश के लोग भी जाते हैं कि ऐसी अच्छी सरकार मिलें, तो आज मध्यपरदेश के लोगों के साथ पाच्छ मैं यह पिछले 15 साल से सरकार चल रही हैं, सिय जται की के साथ पाच्छ जाते हैं, तो फिर वो आ जाते हैं, वो आपस में मिले हुए अब लोग मद्यापरदेश के इस कन्फूजर में हैं बोट किसको दें, कॉंग्रोस को दें तो सकार बीजेपी की आ जाती है, बीजेपी को दें तो पता नहीं क्या हो जाएगा, तो आमाधी पार्टी के ऐसा विकल्प है, जो पंजाब और दिल्ली के बाद मद्यापरदेश म मद्यापरदेश जो है, वो एक ऐसी धर्ती है, यहाँ पे भी एक मालवा है, मालवा जो कहा जाता है, उसको मतलब है उपजाओ, किसान, मैं वहाँ पे आया था जब वो गोली चली थी, तो पंजाब में मालवा से ही महें आता हूँ, पंजाब में मालवा है, तो मालवा नही बहुत बड़ा mandate दिया है तो मद्यप्रदेश के लोग भी यही चाहते हैं ब्रिष्टाचार से मुक्ति हो किसानों के लिए हसलों के भाव मिलें और ये जो मिले जुली है अगर तुम आ गया तो मैं तुझे कुछ नहीं कहूंगा मैं आ गया तो मैं तुझे कुछ नहीं कहूंगा ये वाला जो है मिला जुला नहीं चलेगा तो आमादी पार्टी की तरफ से हमारे सुप्रीमो अर्विन केजरिवाल जी और हम आए हैं और आते रहेंगे पहला मुद्दा फ्री बिजली दिल्ली में भी फ्री बिजली मिलती है पंजाब में भी फ्री बिजली और 24 घंटे बिजली मध्यपरदेश में देश में सबसे महंगी बिजली है और इतने लंबे लंबे पावर कट दूसरा शानदार शिक्षा चाए गरीब का बच्चा हो तो भी फ्री लाज शांदार इलाज लोगी चौथा है फ्री पानी पांचवा है महिलाओं के लिए फ्री ट्रांसपोर्ट और छटा है बुजुर्गों की फ्री यत्रा यह दिल्ली और पंजाब दोनों में लागू है मद्यपरदेश में भी लागू है